सो फ्रेंड्स, बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज के अपनी इस बेहतरीन वीडियो को। अगर आप भी अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करना चाहते हो तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर ही किससे कह रही है कि मुझे इस कमरे में घुटन महसूस हो रही है। इंग्लिश में जब भी हमें ऐसा बोलना हो तो हम बोलेंगे I feel suffocated in this room. I feel suffocated. तो यहाँ पर हम यूज़ करेंगे सफोकेटेड का, घुटन होने के लिए। तो बता रहे कि I feel suffocated in this room, मुझे इस कमरे में घुटन महसूस हो रही है। मुझे इस कमरे में सांस लेने में मुश्किल हो रही है। तो इंग्लिश में हम कैसे बोलेंगे? I am finding it hard to breathe in this room. I am finding it hard to breathe in this room, यानी इस कमरे में मुझे सांस लेने में मुश्किल हो रही है। I am finding it hard to breathe in this room. खिड़कियां खोलने से कमरे में भरापन कम हो सकता है। तो यहाँ पर हम एक वर्ड का यूज़ करेंगे, ध्यान से देखना। कह रही है कि opening windows can alleviate stuffiness in a room. तो एलिविएट का मतलब होता है कम करना या हल्का करना। इसका आगे भी यूज़ होगा, ध्यान रखना। देखो, कमरे में भपका हो रहा है यानी भरापन हो रहा है, तो इसके लिए हम बोलेंगे स्टफीनेस। एलिविएट का मतलब होता है कम करना। तो यहाँ पर ये कह रही है कि तुम्हें सांस लेने में दिक्कत हो रही है तो तुम खिड़की खोल दो। बता रही है कि opening windows can alleviate stuffiness in a room. Opening windows can alleviate stuffiness in a room. खिड़कियां खोलने से कमरे में भरापन कम हो सकता है। तो एलिविएट का मतलब होता है कम होना है, हल्का होना। बेहतर होगा कि तुम इस कमरे की खिड़की खोल दो। इंग्लिश में बोलेंगे इट वुड बी बेटर, यानी बेटर होगा, बेहतर होगा। If you open the window of this room, अगर तुम इस कमरे की खिड़की खोल दो तो बेहतर होगा। It would be better if you open the window of this room. आगे कह रहे हैं कि opening the window of this room would be a good idea, यानी इस कमरे की खिड़की खोलना एक अच्छा आइडिया है। Opening the window of this room would be a good idea. या तो हम ऐसे कहेंगे it would be better if you open the window of this room, बेहतर होगा कि तुम इस कमरे की खिड़कियां खोल दो। या ऐसे कह सकते हैं कि opening the window of this room would be a good idea. खिड़की से नीचे मत झांकना, नहीं तो तुम्हें चक्कर आ जाएंगे। जो घर है वो बहुत ऊपर है, तो ऊपर से ज़्यादा नीचे झांकेंगे तो एकदम चक्कर से आ जाते हैं। तो कह रही है कि don't peek down from the window or else you might feel dizzy. Or else का मतलब होता है जब और एल्स दोनों साथ में आ जाते हैं वरना के सेंस में, नहीं तो या वरना। तो कह रही है कि don't peek down from the window, window से नीचे मत झांकना, और एल्स नहीं तो या वरना यू माइट फील डिजी, नहीं तो तुम्हें डिजी महसूस होगा, यानी तुम्हें चक्कर आ जाएंगे। या ऐसे भी कह सकते हैं कि avoid looking down from the window और you will get dizzy. Avoid करना नीचे झांकना विंडो से, avoid looking down from the window और यू विल गेट डिजी। अपना मूड ठीक करने के लिए तुम्हें गाने सुनने चाहिए। तो इसका मूड ख़राब है तो इससे कह रही है कि you should listen to music to uplift your mood. You should listen to music to uplift your mood, यानी अपना मूड ठीक करने के लिए तुम्हें गाना सुनना चाहिए। You should listen to music to uplift your mood.
संगीत सुनने से ख़राब मूड को हल्का करने में मदद मिलती है। तो हमने शुरू में देखा था हल्का करना या कम करना, इसके लिए हम बोलते हैं एलिविएट का। तो कह रही है कि listening to music can help alleviate a bad mood. Listening to music can help alleviate a bad mood, यानी संगीत सुनने से, म्यूजिक सुनने से जो ख़राब मूड होता है वो कम हो जाता है, हल्का हो जाता है। मैं अपना तनाव कम करना चाहती हूँ, उसे बहुत ज़्यादा टेंशन हो रही है, तनाव हो रहा है, तो वो कह रही है कि I want to alleviate my tension. I want to alleviate my tension. Alleviate का क्या मतलब होता है? कम करना, यानी मैं अपना जो तनाव है उसे कम करना चाहती हूँ, टेंशन को कम करना चाहती हूँ। I want to alleviate my tension. How can I alleviate tension? मैं कैसे तनाव कम कर सकती हूँ, कैसे टेंशन कम कर सकती हूँ? How can I alleviate tension. Exercise तनाव और चिंता को कम कर सकती है। तो यहाँ पर इसे बता रहा है कि exercise can alleviate stress and anxiety. Exercise can alleviate stress and anxiety, यानी जो तुम्हें तनाव और चिंता हो रही है ना, एक्सरसाइज से कम कर सकती है। Exercise can alleviate stress and anxiety. जैसे कि यहाँ पर ये पूछ रही है कि how can I alleviate tension, तो इसके जवाब में कह रहा है कि exercise can alleviate stress and anxiety. साथ ही एक्सरसाइज तुम्हें फिट रखने में मदद करेगी। कह रही है कि टेंशन तो कम होगी होगी तुम्हारी, साथ ही जो एक्सरसाइज है वो तुम्हें फिट रहने में मदद करेगी। तो इसके लिए साथ ही के सेंस में हम या तो बोलते हैं बिसाइड्स का, या इन एडिशन टू, या अपार्ट फ्रॉम that, इसकी जगह हम कोई भी यूज़ कर सकते हैं। एक तो फ़ायदा हमने बता दिया कि इससे तुम्हारी टेंशन कम होगी। अब दूसरे फ़ायदे के लिए हम ऐसे भी कह सकते हैं कि अपार्ट फ्रॉम that, यानी इसके अलावा, या बिसाइड्स, साथ ही exercise will help you stay fit. Exercise तो तुम्हारी हेल्प करेगी फिट रहने में। Besides exercise will help you stay fit, साथ ही एक्सरसाइज तुम्हारा फिट रहने में मदद करेगी। फर्दर मोर भी आप बोल सकते हो साथ ही के सेंस में। Furthermore engaging in exercise will support your fitness. Furthermore engaging in exercise will support your fitness. Furthermore का मतलब है साथ ही, यानी हम अपनी दूसरी बात बता रहे हैं, एक बात बताने के बाद एक तो हमने बता दिया कि टेंशन कम होगी, फर्दर मोर इसी के साथ साथ engaging in exercise will support your fitness. जो इंगेज करोगे तुम एक्सरसाइज में, यानी एक्सरसाइज में लगोगे, उससे तुम्हारी सपोर्ट मिलेगी तुम्हारी फिटनेस को, यानी तुम्हारी फिटनेस भी ठीक हो जाएगी। हमें फिट रहने का प्रयास करते रहना चाहिए। अब देखो यहाँ पर कह रही है कि हमारा जो गोल होना चाहिए वो फिट रहने का होना चाहिए, मतलब हमें अपनी तरफ से प्रयास करना चाहिए, कोशिश मेहनत करनी चाहिए कि हम फिट रहें। तो इंग्लिश में हम कहेंगे we should keep trying to stay fit. We should keep trying to stay fit, यानी हमें फिट रहने का प्रयास करते रहना चाहिए। इस बात को हम एक नए वर्ड के साथ भी कह सकते हैं, स्ट्राइविंग का यूज़ करके हम बोल सकते हैं कि इट्स इंपॉर्टेंट फॉर अस, यानी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, महत्वपूर्ण है। It's important for us to continue, स्ट्राइविंग, कि हम कंटिन्यू स्ट्राइविंग करते हैं यानी प्रयास करते रहे फॉर फिटनेस, फिटनेस के प्रति, यानी हमें फिट रहना चाहिए। It's important for us to continue striving for fitness. Striving का मतलब होता है प्रयास करना कुछ हासिल करने के लिए। तो हम फिटनेस हासिल करना चाह रहे हैं तो उसके लिए हम क्या करेंगे, स्ट्राइविंग, स्ट्राइव। तो बता रहे कि it's important for us to continue striving for fitness. हमें हर दिन खुद को बेहतर बनाने का प्रयास करना चाहिए। तो प्रयास के लिए हम क्या बोलेंगे, हम कहेंगे we should strive to improve ourselves every day. We should strive to improve ourselves every day, यानी हर दिन हमें खुद को बेहतर बनाने के लिए क्या करना चाहिए, प्रयास करना चाहिए। We should strive to improve ourselves every day. इसी तरीके से एक सेंटेंस है, I strives to be the best version of myself, यानी मैं रोज़ कोशिश करती हूँ, प्रयास करती हूँ कि अपना जो है एक बेस्ट वर्जन बनूँ। कहने का मतलब है खुद को रोज़ इम्प्रूव करूँ। I strives to be the best version of myself. The students strives to excel in their studies. Excel का मतलब होता है कि अच्छा करना, स्टडीज़ यानी पढ़ाई में। तो जो स्टूडेंट्स हैं वे स्ट्राइव करते हैं यानी प्रयास करते हैं टू एक्सेल, अच्छा करने के लिए, इन देयर स्टडीज़, अपनी पढ़ाई में। The students strive to excel in their studies.
दो साल पहले मेरा एक्सीडेंट हुआ था जिसमें मेरे दोनों पैर कट गए थे। तो अब देखो यहाँ पर इसे थोड़ा ध्यान से समझना। ये बता रही है कि पहले मैं इतनी किताबें नहीं पढ़ती थी, लेकिन दो साल पहले इसका एक्सीडेंट हुआ। बता रही है कि two years ago I had an accident. जब भी बताते हैं कि मेरा एक्सीडेंट हुआ था तो हम ऐसे बोलते हैं I had an accident. Two years ago I had an accident. दो साल पहले मेरा एक्सीडेंट हुआ था, इन विच, जिसमें both my legs were amputated. Amputated का क्या मतलब होता है कि जब कुछ एक्सीडेंट वैक्सीडेंट हो जाता है और डॉक्टर मजबूरन पैर काट देते हैं, कोई या तो इन्फेक्शन फैलता है किसी और वजह से, तो उसको हम बोलते हैं एम्प्यूटेटेड। तो बता रहे हैं कि two years ago I had an accident in which both my legs were amputated.